SEBI की Chairperson Madhabi Puri Buch जी की एक प्राइवेट कंपनी है जिसका नाम है Agora Advisory प्राइवेट लिमिटेड। अब कुछ समय पहले हिंडनबर्ग की रिसर्च में ये सामने आया था कि इस कंपनी की मेजर डायरेक्टर या मेजर स्टेक होल्डर खुद माधबी जी है, 99% हिस्सा इसी कंपनी में इनका है। दूसरी तरफ जैसे ये आया इनका जवाब भी आ गया। माधबी जी ने कहा कि ये कंपनी इनएक्टिव है, dormant है, इसमें ज़्यादा पैसा नहीं कमाया जाता। लेकिन कुछ समय पहले हमें यह भी पता लगा कि 2016 और 2024 के बीच में इसी कंपनी ने एलिजिडली करीब दो Crore पचानवे लाख रुपए कमाए। और इस कंपनी के जो क्लाइंट्स हैं, जहां से पैसा कमाया जाता है, वो वही कंपनीज हैं, ज़्यादातर वही कंपनीज हैं जो कि इंडिया की स्टॉक मार्केट में लिस्टेड हैं और वही कंपनीज जिनको SEBI रेगुलेट करता है। मतलब यहाँ पे एक कंफ्यूजन आ गया क्योंकि एक तरफ माधबी जी SEBI की Chairperson है और दूसरी तरफ उन्हीं में से कुछ कंपनीज को एज अ क्लाइंट अपनी ही कंपनी के थ्रू सर्व करती हैं। अब यहाँ पे इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हमने एक RTI डाली। RTI का जवाब भी आया और जवाब कुछ ऐसा था कि हमें उस जवाब के अगेंस्ट एक अपील भी डालनी पड़ी है। इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे कि RTI में क्या एग्जैक्टली पूछा गया, क्या एग्जैक्ट इसका आंसर आया, रिस्पॉन्स क्या था और क्यों हमें इसका एक फर्स्ट अपील भेजना पड़ा। Let's get start. सबसे पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा कि RTI, Right to Information, होता क्या है। एक्ट 2005 में लाया गया था। भारतीय नागरिकों को एक शक्ति दी गई थी, एक पावर दी गई थी कि पब्लिक अथॉरिटीज, पब्लिक सर्विस में जो भी काम होता है उसके बारे में किसी को कोई डाउट है, कोई सवाल पूछना है तो वो एक RTI के माध्यम से 10 रुपए की एप्लीकेशन डाल के किसी भी महकमे में, किसी भी डिपार्टमेंट में, किसी के बारे में भी अपना सवाल, अपनी क्वेरी, अपना डाउट पूछ सकता है। और इसी एक्ट के तहत सरकार को 30 दिन के अंदर अंदर उस RTI का जवाब भी देना पड़ेगा। ऐसी एक RTI हमने Securities and Exchange Board of India SEBI के तहत डाली, जहां पे हमने कुछ इस तरह से सवाल पूछा। हमारा सवाल सिंपल था। Madhabi Puri Buch जी ने मार्च 2022 को एज SEBI chairperson regulator को ज्वाइन किया। इससे पहले अप्रैल 2017 से लेकर अब तक वो SEBI की एक होल टाइम मेंबर के तहत काम करती थी। होल टाइम मेंबर भी सीनियर एम्प्लॉय ही होता है जिसके पास अच्छी खासी पावर्स होती हैं। और इसी समय के दौरान कुछ ओवरलैपिंग पीरियड में उनकी खुद की कंपनी थी Agora Advisory प्राइवेट लिमिटेड। इस कंपनी के सरकारी कागजों में अगर आज भी देखा जाए तो माधबी जी 99% स्टेक होल्डिंग संभालती हैं। अब सवाल यह है कि whether she had given the disclosure at SEBI that she has this firm running under her name at the requisite time. मतलब क्या Madhabi Puri Buch जी ने SEBI को डिस्क्लोजर दिया था, अपनी तरफ से बताया था कि देखिए मेरी एक प्राइवेट कंपनी भी है जिसमें मैं स्टेक होल्डिंग रखती हूँ, वो एक्टिव है इनएक्टिव है, that's a separate part, not part of the discussion. But क्या इन्होंने सिंपल भाषा में SEBI को डिस्क्लोजर दिया था या नहीं? और साथ में ये भी बता दीजिए कि क्या SEBI के डॉक्यूमेंटेशन के अंदर कहीं ना कहीं किसी कागज में ये रिटर्न में लिखा हुआ है कि माधबी जी की एक कंपनी है और वो Chairperson भी है। अब जब भी कोई RTI एप्लीकेशन फाइल होती है तो उस एप्लीकेशन को एक सीपीआईएल Central Public Information Officer allot किया जाता है। इस केस में भी किया गया और करीब 20 दिन के अंदर ही इस RTI एप्लीकेशन का हमें रिस्पॉन्स आया। आपकी RTI में जो आपने सवाल पूछे हैं वो एक क्लैरिफिकेशन या ओपिनियन के नेचर के हैं, इसको इन्फॉर्मेशन के तहत नहीं माना जा सकता। अब जहां तक इस RTI के सवाल की बात की जाए तो ये एक हाँ या ना, मतलब एक ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, मतलब इसमें ओपिनियन या कोई सब्जेक्टिविटी की कोई गुंजाइश नहीं है। सिंपल भाषा में पूछा गया था कि क्या Madhabi Puri Buch जी ने SEBI को ज्वाइन करने से पहले बताया था कि उनकी खुद की कंपनी है या नहीं, हाँ या ना। खैर, इस रिस्पॉन्स में कुछ और बातें भी लिखी गई, जैसे कि जो आप सवाल पूछ रहे हैं, जो आप जवाब मांग रहे हैं, उसका आपसे कोई लेना देना नहीं है। इनफैक्ट ये किसी की पर्सनल इंफॉर्मेशन है, इस डिस्क्लोजर का पब्लिक एक्टिविटी, पब्लिक इंटरेस्ट के साथ कोई लेना देना नहीं है। मतलब यहाँ पे मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ कि क्या SEBI के बारे में इंफॉर्मेशन लेना, कि क्या SEBI को जो डिस्क्लोजर मिलते हैं उसके बारे में इंफॉर्मेशन लेना वो पब्लिक इंटरेस्ट के तहत नहीं है? क्या SEBI कोई प्राइवेट बॉडी है? ऐसा कैसे हो सकता है कि SEBI को जो डिस्क्लोजर मिलते हैं वो पब्लिक इंटरेस्ट के तहत नहीं आते? हो सकता है कि इस पॉइंट को लेके हमारी इंफॉर्मेशन, हमारी नॉलेज, हमारी समझ में कुछ गलती हो, पर आगे चल के इस रिस्पॉन्स में ये भी लिखा गया है कि इससे किसी की प्राइवेसी को लेके अनवारंटेड इन्वेजन होती है। इनफैक्ट इस इंफॉर्मेशन से किसी की लाइफ, मतलब किसी की जिंदगी या पर्सनल सेफ्टी के ऊपर भी सवाल आ सकते हैं। इसके अलावा किसी और ने भी एक RTI डाली थी जहां पे पूछा गया था कि SEBI chairperson Madhabi Puri Buch जी ने कौन-कौन से केसेस में अपने आप को रिक्यूज किया है due to conflict of interest, वो ही बता दीजिए। मतलब SEBI से सिंपल केसेस के नाम, केसेस के डेट्स पूछे गए थे। और उस RTI का जो जवाब आया है वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है। उसमें कहा गया है कि उन केसेस की इंफॉर्मेशन जहां पे Madhabi Puri Buch का पोटेंशियल कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है ड्यूरिंग हर टेन्योर, ये डेटा, ये इंफॉर्मेशन रेडिली अवेलेबल नहीं है और उसको कोलेट करने में बहुत सारा समय जा सकता है। It will lead to disproportionately diverting the resources of the public authority. इसके अलावा उस RTI को भी वही सेम जवाब दिया गया है जो हमारी RTI को दिया गया था, जिसमें कहा गया था कि ये आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन नहीं है और इस डिस्क्लोजर का किसी पब्लिक एक्टिविटी या इंटरेस्ट से कोई लेना देना नहीं। अब कभी हम सुना करते थे कि एक झूठ को छुपाने के लिए सौ झूठ बोलने पड़ते हैं। अब उस कहानी का इस केस के साथ कोई रिश्ता है या नहीं, ये मैं आप पे छोड़ता हूँ। अब यहाँ तक पहुंच के मैं कंप्लीटली कंफ्यूज हो चुका हूँ। मतलब इस आंसर को लेके मेरे को समझ ही नहीं आ रहा कि मैंने सवाल क्या पूछा था और आंसर कहाँ जा रहा है। और इसी पॉइंट के बाद इस RTI के सीपीआईओ ने इस RTI एप्लीकेशन को डिस्पोज कर दिया। डिस्पोज करने का मतलब है कि इस RTI में जो भी सवाल पूछे गए थे उसका आंसर इनके पास देने को नहीं है। हाँ, अगर हम चाहें तो इस RTI रिस्पॉन्स की अपील कर सकते हैं, मतलब इसके खिलाफ आवाज़ भी उठा सकते हैं और ये कानून हमें ये अलाउ करता है। और हमने एग्जैक्टली यही किया क्योंकि ये रिस्पॉन्स हमें बिल्कुल समझ नहीं आया। अब यहाँ पे दो या तीन सवाल पूछे गए हैं कि सीपीआईओ को ऐसा क्यों लगा कि हम किसी की पर्सनल इंफॉर्मेशन के बारे में जानना चाह रहे हैं। This is only about a disclosure to a public office which is SEBI, कि SEBI को क्या वो डिस्क्लोजर कागजों में, वर्बल फॉर्म में या किसी भी तरीके से दिया गया था या नहीं। और ये भी जानने की कोशिश की गई है कि ये डिस्क्लोजर पब्लिक एक्टिविटी या पब्लिक इंटरेस्ट के तहत क्यों नहीं आता है, इस सवाल का जवाब भी दे ही दीजिए। SEBI इंडिया की स्टॉक मार्केट का रेगुलेटर है, people look up to it for transparency, मतलब जो बातें अंदर हैं वो सामने से with confidence with openness SEBI disclose कर सकता है as much as it can that comes under the public interest. अब उम्मीद तो यही है कि आगे आने वाले कुछ दिनों में एपेलेट हमें इस बात का रिस्पॉन्स देंगे, थोड़ा डिटेल आउट आंसर देंगे, जिसके तहत इस बात का एक कंक्लूजन निकाला जा सके। और जहां तक RTI की बात है तो एक एप्लीकेशन और भी डाल दी है कुछ दिन पहले, जहां पे एक ही सवाल दोबारा पूछा गया है कि जो IPEF investor protection education fund में जो पैसा आता है, जिसमें पाँच छः सौ सात सौ Crore SEBI के पास पड़ा रहता है, कुछ समय पहले, एक साल पहले के करीब एक सर्कुलर लाया गया था जहां पे जिस बैंक अकाउंट में आईपीएफ का पैसा रखा जाता था वो बैंक अकाउंट बदल दिया गया था। वो बैंक अकाउंट पहले बैंक ऑफ इंडिया हुआ करता था, अब आईसीआईसीआई कर दिया गया था। इस RTI में उसी के अराउंड कुछ पूछा गया है, लेकिन इसके बारे में कुछ दिनों के बाद बात करेंगे। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। जहां तक आपको लगता है आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि इस पॉइंट को लेके जहां पे हमने सवाल पूछा था कि SEBI की Chairperson ने डिस्क्लोजर दिया था या नहीं, आपको क्या लगता है खुद बता सकते हैं। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में जल्दी मिलेंगे। इसको देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Bye bye.